नमस्कार दोस्तों मैं हूँ गंसयाम और आप देख रहे हैं गंसयाम टेक दोस्तों बैंक निफ्टी की एक और वीडियो में आपका स्वागत करता हूँ इसमें हम बैंक निफ्टी और बैंक निफ्टी से जुड़े हुए स्टॉक के बारे में चर्चा करते हैं सीखते हैं समझते हैं कि क्या लेबल इंपोर्टेंट है बैंक निफ्टी के लिए और जो इस टॉक बैंक निफ्टी में ट्रेड करते हैं उनके लिए दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो प्लीज चैनल को सबस्ट्राइब कीजिए और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और सेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा अब देखिए पिछले चार पांच दिनों से मैं बार बार आप लोग को ये बताते हुए चला जा रहा हूँ कि हमारे पास जो स्ट्रॉंग रजिस्टेंस है बैंक निफ्टी में वो है 36,666 का हमारे पास स्ट्रॉंग रजिस्टेंस है तो इस लेबल को ध्यान में जब तक हम इस लेबल को क्रॉस नहीं करेंगे उपर की साइड में आपके लिए एक बहतरी नहीं मिलेगी और जब भी भी आप इस लेबल के आसपास आएंगे यानि ध्यान रखिएगा 35,000, sorry 36,550 से लेकर के 36,660 के बीच, 36,660, 36,680 इस लेबल के बीच में आएंगे तो आ हमारे लिए no trading जो हने ध्यान किएगा ये हमारे लिए no trading जो हना है best trade आपका तब बनेगा अब जब हम 36,680 के उपर trade करना इस टार्ट करेंगे तो यहाँ पर हमें एक बैस्तरीन moment मिलेगी जो कि हमें लेके जाएगी 36,980 के आसपास तक तो नजर बना के रखिएगा उपर की साइड में यह पोजीशनली यहाँ पर अगर हम इसके पास में ट्रेड होते मान लीजTw नीजिये कल तो गुरुवार के सेसन में न कर फ्राइड़ के सेसन में आपको एक्सपारी में हमें किस तरह से ट्रेड करना है वो बीडियो को ध्यान पूर्वक्त देखीगा तो आपको सारी चीजे समझ में आएंगे कि expiry में आपको बड़ी moment कहां पे मिलने वाली है अब चलिए जो time frame है उसको मैं थोड़ा सा कम करता हूँ यहाँ पे इसको मैं पहले delete करता हूँ अब यहाँ पे देखिए जो आज के session में market ने इसी range के अंदर अभी भी हम इस range के अंदर में ही है यानि 3500 से ले करके उपर जो 36600 है उसी range के अंदर में आके हम यहाँ पे close कर रहे हैं लेकिन ध्यान दीजेगा पिछले 3 दिनों से हम negative closing यहाँ पे कर रहे हैं तो bank nifty में कल एक अच्छी moment हमें देखने को फिर से वापस मिल सकती है जिस तरह से volatility है बस इसी तरह से volatile चाहिए हमें देखिए मैं पहले ही बार-बार आप लोग को बोल रहा हूँ कि bank nifty अगर volatile है तो हमारे लिए option में अच्छा पैसा बन सकता है लेकिन अगर आप सही जगए पे trade पकड़ोगे तब market अगर पता है कि market को ये news है तब volatile होगा तो हमारे पास option के लिए ज़्यादा movement नहीं बचती है लेकिन अगर market को पता नहीं हो market movement करता रहा हूँ up and down side की तब यहाँ पे एक option buyer के लिए बहतरीन setup होता है तो वीडियो मैंने बताया था कि मैं यहाँ पे opening में ही trade लूँगा यानि पहले minute में ही bank nifty में trade लूँगा तो मैंने पहले minute में ही bank nifty में trade लिया था उस trade के सारी 20 जानकारी में आप लोग को तो हर समय आपको trade वहाँ पे लेना पड़ता है जहां से moment fast होती है option buyer का मतलब यह नहीं कि आपने trade ले लिया और दो घंटे तक option buyer वहाँ पे बैठे रहोगे तो आल लेडी आपका premium खतम होता जागा और वो अगर बुद्वार और गुरुवार को हो रहा तो वो तो आपका premium बहुत तेजी से वहाँ पे गटेगा तो option buyer का मतलब यह है कि आप सही जगह पे आनी जब लोहा गरम हो हथोड़ा तभी मारना है तभी आपको option buyer में पैसा यहाँ पे मिलेगा तो ज़्यादा जानकारी के लिए आप हमारा जो free जो हमारा premium group है उसको join कर सकते हैं premium group को join करने के लिए video के discussion में link दिया हुआ है तो उस link के जरिए जाके अगर आप अपना dmit account open करते हैं तो आप हमारे free premium group में जुड़ जाएंगे वहाँ पे मैं bank nifty option की bank nifty की stocks की nifty की कुछ important label वहाँ पे post करते रहता हूँ जिसको आप देखिए समझिए और सीखते रहिए अब यहाँ पे देखिए मैंने 15 minute का चार्ट लगा लिया है बैंक nifty पे तो बैंक nifty का यह 15 minute का चार्ट है मैंने आप लोग को एक चार्ट पोस्ट किया हुआ था support level के support बना के मैंने एक चार्ट आप लोग को पोस्ट किया था सुबे के सेसन में तो देखिए market ने support बिल्कुल उसी जगह पे support लेके वहीं से यह bound back हुआ है तो यहां पे एक अच्छा trade buying side का बन सकता था लेकिन already मैंने sell side की एक बड़ी moment पकड़ ली थी यहां पे तो मैं buying side में गया ने क्योंकि जो पैसा मिल गया तो उसको save करना पहले सीखना होता है हर trade हमें नहीं मिलेगा जिस trade के लिए आप बैठे मैं इंतजार कर रहा था इसी trade का तो यह trade मुझे मिला और बहुत fast मुझे moment मिले 10-12 minute में हमारा जो trade सा हुआ 100-100 point उपर चला गया तो हमें एक बैतरीन moment वहां पे पकड़ में आ गई थी अब यहां पे देखिए market ने आखिर closing कहा पे दिया है 783 के आथ पास तो कल के लिए वापस एक बैतरीन moment मिलेगी कब शुरुआत के एक मिनट बाद कल का trade जो मैं लूँगा एक मिनट की पहली candle close होने के बाद लूँगा दे कि मैं आप लोगो पहले ही बता दे रहा हूँ पचकर 16 मिनट में ट्रेड ले ही लूँगा पस पहले मिनट की candle मुझे देखनी है कि पहले मिनट की candle क्या कर रही है किस तरह से वो close कर रही है और market पहले मिनट में किस तरह से open हो रहा उसके बाद मुझे मालूम है कि 100-100 points की moment बहुत आसानी से मैं capture कर सकता हूँ दूसरे मिनट में अगर मैं trade करूँगा कल तो कल का पहले मिनट की candle के बाद कल मैं दूसरे मिनट में trade करने वाला हूँ और आज मैंने पहले मिनट में trade किया था तो उसका आपको जो उसकी information है मैंने क्यों trade किया था क्या मैंने देखा था वो learning वाले channel है नहीं आठ आप trading वाले channel पर एक video डालूँगा उस पर आपको मिल जाएगा अब कल के session में हमारे लिए important है ये train line इस train line की उपर अगर हम trade करने लगे और उसके बाद अगर हमने 36,000 तिरपन के level को cross किया तब यहाँ पर एक better in moment आपको दिखेगी short covering start होगी दरसल फिर से short covering start होगी जब हम 36,000 तिरपन के उपर trade करेंगे तो हमारे पास chances होंगे कि वापस हम 36,400 के आज़ पास तक bank nifty में जा सकते हैं तो ध्यान रखिए कर कल के लिए अगर आपको better in trade एक moment better in moment पकड़नी है तो market अगर इसी जगह पर open होता है तो कोई बात नहीं लेकिन trade आपको तब कीजिए जब हम 36,000 तिरपन के उपर trade करेंगे 36,000 तिरपन के उपर trade करेंगे तो हमारा जो first target होगा वो होगा 36,000 यहाँ पर 180 का और second target होगा हमारा 36,290 और third target होगा 36,410 का यह 3 target के लिए हम trade कर सकते हैं कब जब हम नीचे से open होके कलम cross करते हैं 36,000 तिरपन को cross करेंगे तो पहला target होगा 36,180 का दूसरा target होगा 36,290 का और third target होगा 36,410 का यह दो target आपके लिए 3 target यहाँ पर निकल के आएंगे जब इसको हम cross करेंगे तो stopless इस condition में आपको लगा के रखना पड़ेगा 35,950 का आपको stopless भी follow करना पड़ेगा यहाँ पे यह हो गया upside की moment अगर हम उपर की side में निकलते हैं stand line को break करने के बाद यहाँ पे निकलते हैं तब हमें यहाँ पे buying करना है माल लीजिए अगर हम उपर न जाके कल नीचे की side में तो नीचे की side में मैं wait करूँगा थोड़ा सा इंतजार करूँगा देखिए नीचे की side में best moment तो already यहाँ पे ही बनेगी क्योंकि यहाँ पे बार बार हम support ले रहे हैं यहाँ से ध्यान से देखिए तीन दिन आके हम इसी जगह पे हमने support लिया है तो उमीद ज्यादा तर उमीद यह है कि कल हम उपर की तरफ cross करेंगे तो एक बैतरीन movement मिलेगी लेकिन उपर की side में माल लीजे हम यहाँ से यहाँ तक पहुंच जाते हैं इस label के आत्पात पहुंच जाते हैं और यहाँ पे कोई आपको bearish candle मिलेगी तब आप sell कीजेगा देखिए देखिए कल हमारी expiry है weekly expiry है bank nifty की तो पहले market को कहीं न कहीं एक तरफ जाने दीजेए अगर आपको कुछ trade समझ में नहीं आ रहा है आपका कोई opening setup नहीं है तो पहले market को कहीं भी जाने दीजे मालीजे 200-300 point अगर market ऊपर चला आता है तो यहाँ पे wait कीजे कि यहाँ पे कोई आपको bearish candle मिले ठीक है कोई भी अगर bearish candle अगर आपको यहाँ पे मिलती है तो यहाँ पे जाके आप put को buying कर सकते हैं जब उसी bearish candle के low के नीचे trade करेगा तब अगर मालीजे पहले market नीचे की त 300-400 point तो यहाँ पे wait कीजे आपको कोई bully scandal मिले bully scandal मिले तब आप यहाँ पे buying कीजे bank nifty को यह सबसे आसान तरीका या पिर कहीं जाने दीजे उसके बाद consolidate करने के बाद आप trade लीजे तो यह इंतजार कीजे इंतजार करने का ही market पैसा देगा आपको कहीं पे घुसने का market पैसा बिल्कुल नहीं देगा तो यह दो condition थी हमारी bank nifty के लिए अब चलिए देखते हैं कि bank nifty में ऐसे कौन से ही stock से जो bank nifty को ऊपर और नीचे ले जाने में कल मदद कर सकते हैं पहला ही stock से हमारा access bank तो access bank देखिए उसी range के अंदर में फसा है तो यहाँ पे अभी कुछ नहीं कर करता है तो यहाँ पे एक short position आप create कर सकते हैं 81 के target के लिए और 80 के target के लिए stop plus 83 का आपको लगा के रखना पड़ेगा HDFC bank यहाँ पर भी confusing zone में है तो वेट करेंगे अभी कुछ नहीं करेंगे जैसे कि मैं बहुता है 1580 के नीचे अगर close कर देगा तब आपको सायद यह 1500 के आ IDFC first अगर आपके पास position है तो यहाँ पे आप stopler जरूर 48 का follow कीजिए बैतरी मुमेंट यह 52 के ऊपर close करने के बाद में ही देगा दोस्तों अगर आप भी हमारे support group से जुड़ना चाते हैं और free stock market training लेना चाते हैं तो वीडियो के description में link दिया हुआ है उस link के जरीए जाके अगर आपका account open हो गया है तो वीडियो के description में एक whatsapp number दिया है वहाँ पे जाके आप अपना logging ID और fund transfer का screenshot वहाँ पे send कर दीजिए जिससे आपको अपने premium group में add कर दूँगा अगला stock से हमारा kotak bank यहाँ पर भी मेरा कोई खास clear cut view नहीं है RBL bank यहाँ पर थोड़ा देख सकते ह RBL bank धिये ध्यान दिजाएगा कि यह expiry वाले दिन ना इसमें sort covering बहुत तेज आती है तो अगर यह 246 के ऊपर trade करें तो यहाँ पर एक buying की position बनाईएगा मेरे खासे 250 के target यहाँ पर मिल सकते हैं SBI sort करने की यहाँ पर intraday में कल sort करने की यहाँ पर सला दूँगा कब जब यह 28 388 के 388 के नीचे trade करना start करेगा तब 388 के नीचे अगर SBI जाता है तो यहाँ पर आप sort कर सकते हैं target यहाँ पर 385 और 382 का लगा सकते हैं ध्यान रखिएगा अगर 410 के ऊपर close करता हुआ दिखे तो अब इसे लेके हम जा सकते हैं क्योंकि मैंने कहाँ अगर 3-4 दिन बाद य 410 वाले लेबल को break करेगा closing message पर तो हम इसे लेके जा सकते हैं तो यह थी हमारी bank nifty पर वीडियो वीडियो पसंद आये तो please वीडियो को like और share करना बिल्कुल मत भूलिएगा और नए मैमानों से request है कि channel को subscribe करके जाईएगा मिलते हैं next वीडियो में चैहिन